नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नई Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट एनालिसिस। सबसे पहले देखेंगे जो हमने लास्ट एनालिसिस किया था कैसा टर्नआउट हुआ है, बात करेंगे आगे मार्केट किस तरीके का हो सकता है। तो सबसे पहले आ, कल मैंने आपसे यही बात कही थी कि देखिए अभी आ, मार्केट में कोई भी बुलिश ट्रेड प्लान करने का कोई भी सेंस नहीं बनता है। बैंक Nifty बिल्कुल एक स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट बना हुआ है, लेकिन जब तक Nifty बुलिश नहीं होगा ना तब तक देखिए जो मेजर इंडाइस होता है हमेशा जब भी आ, एक ये रूल ऑफ थंब है जो हर पर्सन जो मार्केट में ट्रेड करता है वो यूज़ करता है कि बस जो मेजर इंडाइस है अगर वो परफॉर्म कर रहा है तो बाकी स्टॉक्स के परफॉर्म होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं, अदर स्टॉक्स के या अदर इंडाइसेस के परफॉर्म होने के परफॉर्म करने के चांसेस बढ़ जाते हैं काफ़ी। ठीक है, अब इसके लिए आपने ऐसा सुना भी होगा बहुत बार कि बॉस जब मार्केट में बुल रन चल रहा होता है तो हर कोई स्टॉक मूव करता है बिकॉज बड़ा इंडाइस चल रहा है मार्केट में। और जब मार्केट में आ, बड़ा इंडेक्स परफॉर्म नहीं कर रहा होता है, जब बेयर रन चल रहा होता है तो हर अच्छे अच्छे स्टॉक्स भी गिर रहे होते हैं उस टाइम पर। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा मेंटालिटी पर असर करता है कि बड़ा इंडेक्स कैसा परफॉर्म कर रहा है। ठीक है, तो जब तक कि यहाँ पर Nifty अपने आप को स्ट्रांग नहीं बताएगा, ठीक है, जब तक Nifty अपने आप को स्ट्रांग नहीं बताएगा कि, और देखिए ये एक्सेप्शंस होते हैं, हर बार होते हैं, कई कई बार होते हैं कि बॉस बैंक Nifty अच्छा परफॉर्म कर रहा है, Nifty उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है। ठीक है, लेकिन आ, हमें हमेशा ये ध्यान रखना चाहिए कि बॉस हम जब ट्रेड ले रहे हैं तो मान लीजिए कि जब इंडाइसेस के साथ में मेजर इंडाइसेस Nifty मान लीजिए ऊपर जा रहा है, ठीक है, बैंक Nifty भी उस टाइम पर ऊपर जा रहा है, तो हम एक अच्छे क्वांटिटी में प्लान कर सकते हैं, कॉन्फिडेंस के साथ प्लान कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन जब Nifty नीचे फॉल हो रहा है तो अगर बैंक Nifty उस टाइम ऊपर भी जा रहा होगा ना तो कॉन्फिडेंस नहीं आएगा कि यार किसी भी टाइम पर मार्केट कहीं ऐसे टर्न ना हो जाए, बैंक Nifty वापस सेलिंग प्रेशर में ना आ जाए। ठीक है, तो उस वजह से हमेशा ये याद रखिएगा कि जब भी आप अगर ट्रेंड के साथ में ट्रेड ले रहे हैं, किसी दूसरे इंडाइस में भी प्लान कर रहे हैं, तो बड़े इंडाइस को हमेशा देखते रहो कि बॉस ये किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है। ठीक है, ये कुछ नेगेटिव तो नहीं हो रहा है, ये अगर नेगेटिव हो रहा है तो उसको ऊपर चढ़ने में दिक्कत आएगी, या अगर ये पॉजिटिव चल रहा है तो उसके गिरने में थोड़ी सी दिक्कत आएगी। ठीक है, स्पेशली कोई न्यूज़ हो तो वो अलग बात है कि भाई कोई एक न्यूज़ है जो बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड है, कोई न्यूज़ है जो आईटी सेक्टर से रिलेटेड है, तो उस टाइम पर थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है। ठीक है, अभी Nifty अगर आप देखेंगे तो फिर से Nifty ने वही किया है कि बॉस यहाँ से जो हमने बोला था कि इसको एटलीस्ट इसके ऊपर पहले जाना चाहिए। ठीक है, 25,200 के ऊपर इसको पहले मूव करना चाहिए। पहले मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। ठीक है, हमने कल क्या बोला था कि बॉस यहाँ से ये सब पहला तो ये है, इसके लिए रेजिस्टेंस जोन है। ठीक है, पहला रेजिस्टेंस जोन ये आएगा। ठीक है, <clears throat> पहला रेजिस्टेंस जोन ये वाला आएगा विच इज़ 25,200 का लेवल, ठीक है। उसके बाद दूसरा रेजिस्टेंस है 25,500 का लेवल, ठीक है। अभी एक स्ट्रॉन्ग सेलिंग आपको आज के दिन दिखाई दी, ठीक है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग सेलिंग यहाँ पर मार्केट में आई है। और अब अगर यहाँ से मार्केट हायर लेवल्स पे मूव करता है तो यहाँ पर हम थोड़ा सा कॉन्फिडेंटली प्लान कर सकते हैं, ठीक है। आ, और देखिए एग्रेसिवली हम तो प्लान तभी कर पाएंगे जब मार्केट 25,500 के ऊपर, इसके लेवल के ऊपर जब जाएगा ना, आ, क्योंकि बहुत ज़्यादा चांस आ जाते हैं कि बॉस हाई जब भी देखे, आज भी क्या हुआ कि प्रीवियस जो सेलिंग लेवल है वहाँ पर मार्केट ओपन हुआ और तुरंत वहाँ से मार्केट फॉल होना शुरू हो गया, ठीक है। इसने ये कैरेक्टरिस्टिक्स मार्केट हमेशा आपको दिखाएगा। तो यहाँ पर हम लोग पहला जो हमारा पहला पॉइंट ऑफ व्यू होगा यहाँ पर 25,500 पर, वो सेलिंग का पॉइंट ऑफ पॉइंट ऑफ व्यू होगा कि बॉस यहाँ पर सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखें। यहाँ पर अगर मार्केट मान लीजिए आर्ली कैंडल पे कोई नेगेटिव कैंडल, आर्ली चार्ट्स पर कोई नेगेटिव कैंडल बनाता है, 15 मिनट चार्ट पर कोई प्राइस एक्शन बनाता है, तो यहाँ पर हम एंट्री प्लान करेंगे कि हाँ यहाँ से मार्केट में एक हमें शॉर्ट टर्म बेरिशनेस देखने को मिल सकती है। और यहाँ से अगर मान लीजिए मार्केट नीचे आया, वापस टर्न हो गया ऊपर, स्ट्रांगली टर्न हो गया, तो हम मान लेंगे बॉस यहाँ से हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ है। साथ ही साथ यहाँ पर जो ट्रेंड है वो भी रिवर्स हो गया, ट्रेंड का रिवर्सल भी यहाँ पर हो गया, ठीक है। अब हमें क्या करना चाहिए अभी के केस में, तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी के लिए तो मैं थोड़ा वेट करना पसंद, क्योंकि निफ्ट अगर बैंक Nifty देखें तो बैंक Nifty काफ़ी स्ट्रांग दिखाई दे रहा है, ठीक है, अच्छा खासा स्ट्रांग दिखाई दे रहा है। जो ये सेलिंग लेवल Nifty में काफ़ी दूर है, बैंक Nifty अब इसके आसपास पहुंचने की कोशिश कर रहा है, 52,000 को चैलेंज कर रहा है, 52,000 के लेवल, लेवल को चैलेंज कर रहा है यहाँ पर, और यहाँ से इसको ऊपर जाने की कोशिश में है कि बॉस इसके ऊपर मैं ट्रेड करूंगा। कंटिन्यूसली आज 52,000 को हिट करने की इसने कोशिश करी है, ठीक है, बार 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 जा जाके यहाँ से देखेंगे, यहाँ से फिर से इसने fifty sorry fifty fifty two thousand और twenty four thousand, fifty two thousand को बार बार टच करने की कोशिश, पहली बार जगह आया, फिर दूसरी बार गया, फिर सेलिंग प्रेशर आया, फिर तीसरी बार जाने की कोशिश करी, फिर वापस जाने की एक वहीं पर क्लोज दिया है। तो 52,000 को काफ़ी पार करने की कोशिश कर रहा है, और यही इसके लिए भी थोड़ा रेजिस्टेंस रहेगा। इसके ऊपर अगर यहाँ पर मार्केट मूव करता है, 52,000 के ऊपर ट्रेड करता है, यहाँ से ऊपर जाता है, तो हम यहाँ से बिल्कुल एक प्लान कर सकते हैं। यहाँ से एक बुलिश मोमेंटम ज़रूर हमें देखने को मिल सकता है। कहाँ तक? 52,400 के लेवल तक, 52,400 या 350 के लेवल तक हमें देखने को मिल सकता है, ठीक है, क्योंकि यही एक जो है वो प्रीवियस सेलिंग जोन है विच इज़ 52,400 या 52,300 कह लीजिए। 52,300 अगर कंजर्वेटिव टारगेट ले लेंगे अगर, तो ये ठीक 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 दिखाई दे रहा है अभी। लेकिन दिक्कत केवल एक ही है कि Nifty नेगेटिव है अभी, ठीक है, Nifty नेगेटिव है। तो Nifty अगर मान लीजिए किसी कंडीशन में ट्वेंटी फाइव टू हंड्रेड के ऊपर, ट्वेंटी फाइव टू हंड्रेड या टू फिफ्टी के ऊपर 250 के ऊपर अगर एक क्लोज दे देता है, यहाँ पर हमें क्लोजिंग मिल जाती है डेली बेसिस पर, डेली चार्ट्स पर एक क्लोजिंग यहाँ पर मिल जाती है, तो हम एक यहाँ पर अप ट्रेंड मार्केट में एक्सपीरियंस कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म एक अप ट्रेंड मिल सकता है 25,500 तक जाता हुआ, ठीक है। एक 250 पॉइंट की यहाँ से Nifty में रैली हमें देखने को मिल सकती है, क्योंकि आज इसने एक रेजिस्टेंस वहां से ले लिया है, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस ले लिया है प्रीवियस रेजिस्टेंस जोन से, ठीक है। डेली चार्ट्स अगर देखेंगे तो डेली चार्ट्स तो Nifty में किसी भी एंगल से अच्छा नहीं दिखाई दे रहा है, किसी भी तरीके से अच्छा नहीं दिखाई दे रहा है। यहाँ से तो ये ज़्यादा दिखाई दे रहा है कि बॉस ये यहाँ पर टाइम पास कर रहा है अभी, और इसके नीचे ब्रेक करने के ज़्यादा चांसेस दिखाई दे रहे हैं। तो अगर ये फिर से मार्केट मान लीजिए इस लेवल के नीचे, यानी 24,950 के नीचे अगर मार्केट फिर से मूव करना शुरू करता है तो हमें यहाँ से एक आ, फिर से सेलिंग प्रेशर आता हुआ दिखाई दे सकता है, ठीक है। तो एक ये जोन आप मार्क कर सकते हैं, यहाँ पर एक जोन मार्क किया जा सकता है which is this to this, ये एक जोन यहाँ पर दिखाई दे रहा है, सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पर ये एक जोन दिखाई दे रहा है। इस जोन में बीच में थोड़ा मार्केट डाइसी ही बिहेव करेगा इस जोन के, क्योंकि यहाँ से मार्केट ने एक सपोर्ट लेके ऊपर जाने की कोशिश करी थी, हायर साइड पर रेजिस्टेंस है, तो जब तक इस जोन से मार्केट बाहर नहीं निकलेगा तब तक थोड़ा सा यहाँ पर आ, दिक्कत दे सकता है, मार्केट प्रॉब्लम दे सकता है, यहाँ पर परेशानी करेगा, ठीक है। यहाँ पर कोई भी कंक्लूसिव मोमेंटम नहीं आएगा, ठीक है। तो इसके नीचे या इसके ऊपर जब मार्केट क्लोजिंग दे देगा तब हमें एक अच्छा मूव दिखाई दे सकता है। और आज भी आप अगर देखोगे इंटरेस्टिंगली आज के दिन भी इसने आ, जो ये ये जो कैंडल है इस कैंडल के अंदर ही क्लोजिंग दे दी है, ठीक है। मतलब कंटिन्यूसली 1 2 3 4 5 6 दिन से मार्केट इसी कैंडल के अंदर ही क्लोजिंग दे रहा है, किस इस कैंडल के बाहर क्लोजिंग दे ही नहीं रहा है, ठीक है। बार बार इसके बाहर जाने की कोशिश कर रहा है लेकिन नहीं जा पा रहा है। तो एक क्लू हमें तब भी मिल सकता है जब मार्केट इस कैंडल के बाहर क्लोजिंग दे दे। इस तरीके से अगर हायर साइड पर क्लोजिंग दे देता है तो हम प्लान कर सकते हैं, शॉर्ट टर्म प्लान कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा जोन निकल जाएगा तो हमें एक हाई अच्छा मूव यहाँ पर देखने को मिल सकता है। तो जब तक देखो अभी यहाँ पर Nifty में जब तक मार्केट इस जोन में फंसा हुआ है, ये जो जोन है इस जोन में जब तक है तब तक यहाँ पर कोई भी ट्रेड हम प्लान नहीं करेंगे। इस नेगेटिव साइड पर सोचा जा सकता है, बिल्कुल सोचा जा सकता है। अगर 25,000 के नीचे ये क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है, इसके नीचे क्रॉस कर रहा है तो प्लान किया जा सकता है, ठीक है। बात करें Bank Nifty के डेली चार्ट की, ठीक है। Bank Nifty का डेली चार्ट काफ़ी स्ट्रॉन्ग और स्टेबल दिखाई दे रहा है। Bank Nifty का अगर आप चार्ट देखेंगे तो Bank Nifty ऑलरेडी अपनी क्लोजिंग, एक अच्छी क्लोजिंग दे चुका है, यहाँ पर इस इस कैंडल के बाहर एक क्लोजिंग भी दे चुका है, इसके बाद इसके ऊपर एक सपोर्ट भी इसने ले लिया है, ठीक है। तो ये प्रीवियस वीक का जो हाई है उसके ऊपर इसने क्लोजिंग देना भी शुरू कर दिया है। अब अगर आप वीकली चार्ट देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि बॉस प्रीवियस वीक का ये हाई था और इसके ऊपर इसने क्लोजिंग देना डेली चार्ट्स पर शुरू कर दिया है। तो which is good sign, bank Nifty के लिए बहुत अच्छा साइन है ये, ठीक है। तो यहाँ से बैंक Nifty अच्छा दिखाई दे रहा है, बैंक Nifty का डेली चार्ट काफ़ी स्टेबल है। थोड़ा Nifty अगर साथ में परफॉर्म करना शुरू कर दे, यहाँ पर क्लोजिंग अगर इस तरीके से दे दे तो बैंक Nifty में बहुत अच्छा मोमेंटम मुझे लग रहा है आ सकता है, बैंक Nifty अच्छा परफॉर्म कर सकता है आ, अभी आने वाले टाइम में, ठीक है। तो यहाँ पर एक शॉर्ट टर्म ट्रेड आपको एक छोटा ट्रेड जरूर दिखाई दे रहा होगा, विच इज 52,000 के ऊपर अगर ये निकलता है, 52,000 के ऊपर अगर ये मार्केट निकलता है तो हमें 52,400 350 तक एक टारगेट आता हुआ यहाँ पर एक बुलिश कैंडल इस तरीके की बनती हुई दिखाई दे सकती है, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग प्लान कर सकते हैं कल के दिन में। और जैसा मैंने आपको कई बार कहा है कि <clears throat> मार्केट को अगर पैसा आपको देना होगा तो आपको एक या दो दो ट्रेड्स में दे देगा, आपको ज़्यादा परेशान नहीं करेगा, ठीक है। अभी आप ये चीज़ समझिए, एक और पॉइंट ऑफ व्यू मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मान लीजिए कि आपने आ, आ, मतलब अगर मान लीजिए मार्केट मूव नहीं करना हुआ, ठीक है, और इस तरीके का मार्केट अगर जाना हुआ, मान लीजिए मार्केट इस तरीके का अगर निकल जाए पूरा दिन, तो यहाँ पर मान लीजिए किसी भी कंडीशन में, मैं आपको एक हाइपोथेटिकल कंडीशन दे रहा हूँ, मैं आ, समझा नहीं पा रहा हूँ आपको, अच्छा ठीक है, चलो ये देखते हैं, एक हाइपोथेटिकल कंडीशन लेते हैं कि ये, ये इस दिन मार्केट ने एक अच्छा मोमेंटम किया शुरू के तीन कैंडल में, और उसके बाद कंप्लीटली मार्केट साइडवेज हो गया, कोई भी बड़ा मूव नहीं करा यहाँ पर मार्केट में, ठीक है। अब अगर मान लीजिए इन तीन कैंडल्स में किसी भी रीजन के कारण, किसी भी रीजन कारण आपका यहाँ पर लॉस हो गया, ठीक है, यहाँ आपको आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया या कुछ भी कारण की वजह से, मतलब बहुत ऑब्वियस दिखाई दे रहा है कि हाँ नहीं सर यहाँ पर तो लॉस कैसे होगा, यहाँ पर तो नहीं भाई यहाँ पर तो लॉस कैसे होगा, यहाँ पर तो सीधा स्ट्रेट मोमेंटम है। फॉर एग्जाम्पल अज्यूम कर लीजिए, ठीक है, आपका शुरुआती समय में यहाँ पर कुछ लॉस हो गया। अब आपने टारगेट, आपने सोचा कि नहीं यार ये डे मैं पॉजिटिव में क्लोज करूंगा, मैं लॉस लेके घर नहीं जाऊंगा, ठीक है। अब आप देखिए उसके बाद मार्केट ने ये मूव दिखाया है पूरे दिन भर, और ये एक्सपायरी है, ठीक है, ये एक्सपायरी और मार्केट ने ये मूव दिखाया है। अब यहाँ पर आप कहाँ पर पैसा कमा पाओगे, ठीक है। तो हमेशा दिमाग में ये चीज़ सोच के रखना कि क्या क्या हुआ अगर आज का दिन भी यही दिन निकल गया तो, तो मैं यहाँ पर पैसा तो किसी भी कंडीशन में, भाई मार्केट में अगर मोमेंटम होगा तभी आप पैसा कमा पाओगे, ठीक है। अगर आप ऑप्शन बाय अगर प्लान कर रहे हो, ऑप्शन सेलिंग प्लान कर रहे हो, तो उस टाइम पर फिर भी चलो ठीक है, आपको थोड़ा बहुत आपका कम हो जाएगा लॉस, लेकिन कभी भी ऐसा नहीं सोच के जाना है कि यार आज ये लॉस लेकर घर पे नहीं जाना है, ठीक है। ये धीरे धीरे जब मेंटालिटी मन में डेवलप होगी, यही दिमाग में जब डेवलप होगी, तभी आप एक बेटर ट्रेडर बन पाएंगे, ठीक है। अपने आप को मार्केट को सरेंडर कर देना ही एक समझदारी भरा ट्रेड होता है, ठीक है। तो और ये मैं ऐसे नहीं बता रहा हूँ, मैं काफ़ी एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि बहुत ये हुआ है, ये ये मेरे साथ भी हुआ है, ठीक है। और हम फिर इसी में परेशान हो जाते हैं, हर एक टिक पे हमें ब्रेकआउट दिखाई देता है। आ, ऐसा हमने एक जो लर्न ट्रेडिंग मिस्टेक वाली सीरीज है उसमें प्रतीक सिंह के साथ भी जो लर्न है पहले प्रतीक सिंह है, उनसे भी यही डिस्कशन मेरा हुआ था कि हम एक हर एक टिक में हमें ब्रेकआउट दिखाई देता है, हर एक टिक में हमें दिखाई देता है नहीं यहाँ से नीचे चला जाएगा, हर एक रेड कैंडल पे हमें बेरिश ट्रेड दिखाई देती है और हर एक ग्रीन कैंडल पे हमें बुलिश ट्रेड दिखाई देती है, ठीक है। तो उस सिचुएशन से हमें बचना है, हमें ये सोचना है कि बॉस क्या पता मार्केट अगर ऐसा निकल गया आज के दिन तो तो, तो मैं कमा ही नहीं पाऊंगा पैसा, और अननेसेसरी जो मैं पाँच हज़ार या दस हज़ार का मैंने हुआ है मुझे लॉस, वो बीस तीस चला जाएगा ईजिली, ठीक है, वो बीस तीस निकल जाएगा। और आ, फिर मुझे ये अफसोस होगा कि यार बॉस अगर मैं वहीं पर रुक जाता, दस हज़ार से नहीं करता, दस हज़ार के बाद नहीं करता ट्रेड, या बीस हज़ार के बाद नहीं करता ट्रेड, तो काफ़ी पैसा बच जाता। तो उस मेंटालिटी से बचने के लिए आ, कई लोग सजेस्ट करते हैं कि वो ट्रेडिंग जर्नल आप बनाइए, ठीक है। किसी भी चीज़ के प्रति अगर आप अकाउंटेबल रहेंगे तो थोड़ा रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर आता है, ठीक है। अब आप ट्रेड मतलब जब भी आपको लगता है कि बॉस आज का दिन हो गया है मेरा, तो लिखिए कि बॉस मैंने ये ट्रेड्स क्यों ली या ऐसा क्यों हुआ मेरे साथ और ऐसा क्यों, ऐसा क्या करूं कि ये नहीं हो वापस, ठीक है, वापस रिपीट ना हो, ठीक है दोस्तों। तो कुल मिला के bank Nifty बुलिश दिखाई दे रहा है और अगर Open Interest भी देखेंगे तो Nifty का थोड़ा सा नेगेटिव दिखाई दे रहा है। Open Interest काफ़ी अब रेजिस्टेंस बनने लगे हैं, पच्चीस हज़ार दो सौ के ऊपर, पच्चीस हज़ार एक सौ के ऊपर रेजिस्टेंसेस बनने लगे हैं और फिफ्टी टू थाउजेंड जो Bank Nifty पे रेजिस्टेंस है वो तो है ही अभी, जिस पे आज Bank Nifty स्ट्रगल कर रहा था काफ़ी। तो यहाँ से अगर ब्रेक करता है तो एक अच्छा मूव हमें देखने को मिल सकता है। अननेसेसरी पीछे मत जाइएगा कि मान मान लीजिए हमने डिस्कशन किया है कि यार फिफ्टी टू के ऊपर तो अच्छा मोमेंटम आएगा ही आएगा, और हम यहाँ पर जैसे ऊपर मार्केट गया हमने ट्रेड प्लान किया, वापस मान लीजिए मार्केट नीचे आ गया, ठीक है, फिर से अगर मार्केट ऊपर गया, फिर से हमने ट्रेड प्लान किया, फिर से मार्केट नीचे आ गया, तो अब मत प्लान करिएगा, ठीक है। अगर मार्केट को जाना होगा ना, देखिए सिंपल सी बात है बॉस, यहाँ पर देखो मार्केट नीचे आया, यहाँ तक मार्केट आ गया, ठीक है। अब इसके पास बहुत अच्छा ऑप्शन है अभी fifty two, fifty two thousand break करने का, ठीक है, बहुत अच्छा चांस है इसके बाद कि फिफ्टी टू थाउजेंड ब्रेक कर दे, यहाँ पर एक दो कैंडल कंसोलिडेट करे और ब्रेक कर दे। इससे बेस्ट ऑप्शन इसके लिए क्या होगा? अभी नहीं होगा कुछ भी।
ये तो कोई सही ऑप्शन नहीं होगा कि मार्केट फिर से नीचे आए और फिर से वापस यहाँ से यहाँ तक जाए, ठीक है। तो बॉस ये 300 पॉइंट में फिर से मार्केट को रेजिस्टेंस मिलना ही मिलना है, ठीक है। अब हम यहाँ से एक्सपेक्ट करें, अब यहाँ पर भी इसके पास अच्छा चांस था कि यहाँ से वेट करे, यहाँ से ऊपर निकल जाए, ठीक है, लेकिन फिर से नीचे जाए, मतलब ये आज के दिन ब्रेक नहीं करेगा, ठीक है। बाद में कर भी देता है कोई बात नहीं, ठीक है। हमने डिसाइड करा था बॉस कि हम दो प्लान करेंगे, दो ही करें और उसके बाद नहीं करा तो नहीं करा, ठीक है। थोड़ा सा ये आ, करना पड़ेगा, ठीक है। अभी आ, अगर एफ आई डेटा देखेंगे तो एफ आई डेटा वही है, कोई भी खास चेंज नहीं है। डेली चार्ट, डेली एक्टिविटी आप देखेंगे तो कोई भी खास यहाँ पर चेंज नहीं है, वही है। ऑप्शन डेटा भी वही है, फ्यूचर्स डेट फ्यूचर्स में भी कोई चेंज नहीं है, तो ऑप्शंस में पॉजिटिव होके बैठे हैं और फ्यूचर्स में सॉरी फ्यूचर्स में नेगेटिव होके बैठे हैं अभी, ठीक है। कोई भी खासा चेंज यहाँ पर है नहीं। प्रो की अगर बात करी जाए तो ऑप्शंस में नेगेटिव है और फ्यूचर्स में कल की कंडीशन है, कोई खासा चेंज नहीं हुआ है, ये ना ही क्लाइंट का ना ये कोई भी खासा चेंज यहाँ पर हुआ नहीं। तो एफ आई आईज जो हैं वो कुल मिला के ऐसा दिखाई दे रहा है कि ऑप्शंस में ऑप्शंस में भी बुलिश हैं, फ्यूचर्स में भी बुलिश हैं। प्रो थोड़ा सा कंफ्यूज काइंड ऑफ है, या फिर ये कह लीजिए कि फ्यूचर्स की एक मुझे यूज़र ने बोला था कि बस ये भी हो सकता है कि फ्यूचर्स की बुलिश पोजीशन कोई ऑप्शन से हेज किया हो, वो भी हो सकता है। और client completely bullish, sorry F I S completely थोड़ा थोड़ा नेगेटिव साइड पर है, फ्यूचर्स नेगेटिव हैं, ऑप्शंस थोड़ा सा डाइसी हैं और क्लाइंट कंप्लीटली बुलिश है और प्रो अभी भी कोई खासा यहाँ पर डायरेक्शन लेके नहीं चल रहे हैं। तो देखिए प्रॉब्लम केवल यही है कि दोनों इंडाइसेस जो हैं वो ऑपोजिट चल रही हैं, ठीक है, दोनों इंडाइसेस थोड़ी ऑपोजिट चल रही हैं, तो थोड़ा क्वांटिटी कम करके ट्रेड प्लान करना है, एग्रेसिव प्लान नहीं करना है। अगर मार्केट 25,000 के नीचे जाता है तो एक अच्छा ट्रेड यहाँ पर हमें Nifty में दिखाई दे रहा है, ठीक है दोस्तों। तो ये था मेरा Nifty BANKNIFTY का एनालिसिस। आई होप ये आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, टिंग, और सब्सक्राइब कर लीजिए सेंसिबुल के चैनल को। और हमेशा की तरह अपने कैपिटल को बचा के ट्रेड करिए, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करिए, हेज के साथ ट्रेड करिए, and have a safe and happy trading Sensibull. Bye bye.